Namaskar Doston. दोस्तों, जिस तरीके से महायुति में टूट की खबरें, नाराजगी की खबरें सामने आ रही हैं, उससे एक बात तो जाहिर है कि महायुति के सहयोगियों में कुछ ठीक नहीं चल रहा है। कुछ ऐसा ही नजारा आप अजित पवार के साथ भी देख सकते हैं, जहां पर अजित पवार भाजपा नेताओं के साथ तालमेल नहीं बैठा पा रहे हैं और भाजपा अपने सहयोगियों की जो नाराजगी है वो दूर नहीं कर पा रही है, जिसका जो अंदाजा है वो नवाब मलिक ने खुद दिया है। नवाब मलिक ने खुद कह दिया है कि चुनावों के बाद अजित पवार कहां जाएंगे कुछ पता नहीं है। यानी कि नवाब मलिक के इस बयान के बाद अब काफी कुछ समझ आने लगा है, काफी चीजें क्लियर होने लगी हैं। दोस्तों, ये वही नवाब मलिक हैं जिनके लिए अजित पवार ने अपने सहयोगी भाजपा को नाराज कर दिया था, क्योंकि भाजपा नहीं चाह रही थी कि अजित पवार नवाब मलिक को टिकट दें, उन्हें चुनाव लड़ाएं। उसके बावजूद अजित पवार ने नवाब मलिक को टिकट दी, मानखुर्द शिवाजी नगर सीट से उम्मीदवार बनाया और उनके इस टिकट देने के बाद भाजपा और अजीत पवार में नाराजगी हो गई है। खास तौर पर फडणवीस और अजीत पवार के बीच दूरियां बढ़ गई हैं। नवाब मलिक को टिकट देने के बाद भाजपा ने ऐलान कर दिया था कि आपने नवाब मलिक को टिकट दी तो हम नवाब मलिक के लिए प्रचार नहीं करेंगे। इसके बाद अजीत पवार ने अपने जिस सीट पर प्रत्याशी उतारे हैं उस सीट पर भाजपा से प्रचार करने के लिए ही मना कर दिया, यानी कि अजीत पवार के प्रत्याशियों के लिए योगी या मोदी की अब रैलियां नहीं होंगी। इसके बाद दोस्तों, जो सबसे बड़ा बयान फिलहाल सामने आया है महाराष्ट्र की राजनीति में जो हलचल पैदा कर रहा है वो ये है कि अजीत पवार चुनाव के बाद कहां जाएंगे कुछ पता नहीं, यानी कि अजीत पवार चुनाव के बाद महायुति का साथ छोड़ सकते हैं, वो नवाब मलिक के इस बयान के बाद से साफ हो चुका है। दोस्तों, अजीत पवार जो हैं वो महायुति में काफी कुछ हैं, क्योंकि महायुति में जो अजीत पवार का गुट है वो काफी महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। लेकिन अजीत पवार शरद पवार के भतीजे हैं। शरद पवार के जो गुण हैं, जो उनकी राजनीतिक समझ है, उसका कुछ हिस्सा तो अजीत पवार के पास भी है। शरद पवार का एक बयान भी सामने आया था जिसमें शरद पवार ने कहा था कि जिसकी पार्टी सबसे ज्यादा सीटें जीतेगी वो ही पार्टी से जो मुख्यमंत्री है वो चुना जाएगा, यानी कि उसी पार्टी का मुख्यमंत्री होगा। और अब कहा यह भी जा रहा है कि अजीत पवार अगर 20 से 25 सीटें जीतते हैं और इसके बाद महायुति का साथ छोड़कर महाविकास अघाड़ी के साथ जाते हैं तो इससे महाविकास अघाड़ी को तो फायदा होगा ही, लेकिन अजीत पवार के लिए भी फायदे की बात होगी। दोस्तों, ये मत भूलिएगा कि अजीत पवार लगातार बगावती सुर दिखा रहे हैं। अजित पवार लगातार भाजपा से नाराज चल रहे हैं और नवाब मलिक ने अजीत पवार और शरद पवार के एक होने के आ, मामले पर, एक होने की बात पर भी बड़ी बात कही है, जहां पर नवाब मलिक ने कहा है कि लाठी मारने से कभी पानी अलग नहीं होता। यानी कि उनके इस बयान के बाद ये साफ हो चुका है कि हो ना हो 23 नवंबर को जब रिजल्ट आएंगे उसके बाद अजीत पवार कोई बड़ा खेला कर सकते हैं। और नवाब मलिक के इस बयान के बाद एक बात तो साफ हो रही है कि हो ना हो अजीत पवार दोबारा से शरद पवार के साथ जा सकते हैं, क्योंकि शरद पवार की बेटी सुप्रिया सुले ने भी एक बात साफ कर दी है कि वो मुख्यमंत्री नहीं बनेंगी और अजीत पवार मुख्यमंत्री पद के लिए, मुख्यमंत्री की कुर्सी के लिए हो सकता है कि अजीत पवार महाविकास अघाड़ी का दामन थाम ले। लेकिन जिस तरीके से अजीत पवार के बगावती सुर, अजीत पवार की नाराजगी सामने आ रही है, उससे एक बात तो जाहिर है कि अजीत पवार महायुति के साथ ज्यादा दिनों तक टिकने वाले नहीं हैं और अब इस बात पर मुहर लगाने का काम नवाब मलिक ने भी कर दिया है। इस खबर पर आपकी जो भी राय हो वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये वीडियो आप मेरे साथ ulta chasma uc पर देख रहे थे। मेरा नाम अवंतिका अवस्थी है।